Hello friends, kitchen Roohi channel में आपका बहुत बहुत खैर मकदम है। आज Ramadan special में हमने बनाया है Chicken Patties. तो चलिए इसका प्रिपरेशन हम बता देते हैं। यहाँ हमने 250 ग्राम चिकन लिया है बोनलेस, उसमें सॉल्ट हमने ऐड कर दिया है हाफ़ टी स्पून। यहाँ लेमन जूस हमने वन टीस्पून के करीब ऐड कर दिया है इसमें, और रेड चिली पाउडर ये भी हमने half teaspoon red chilli powder इसमें ऐड किया है। तो इस तरीके से हमने थोड़े से लंबे टुकड़ों में कट कर लिया है। यहाँ वन टीस्पून एंड थोड़ा सा और हमने अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है। एंड टू टेबल स्पून भर के हमने दही लिया है, जो घर का नॉर्मल दही होता है वो हमने ले लिया है। थोड़ा सा खट्टा होना चाहिए, एकदम ताज़ा दही नहीं होना चाहिए। और इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स करके इसको हम हाफ़ एन आवर के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे कुछ वेजिटेबल ले लिया है। ये हमने लिया है अनियन, ये हमने एक अनियन ले लिया है मीडियम साइज़ का और उसे स्क्वायर में कट कर लिया है। और कॉर्न ले लिया है हमने टू से थ्री टेबल स्पून के करीब। एंड एक शिमला मिर्च को हमने लंबा लंबा सा कट कर लिया है। यहाँ हमने एक पैन ले लिया है और गैस पे रख दिया है। इसमें वन टीस्पून बटर और उतना ही हमने ऑयल इसमें ऐड कर दिया है, रिफाइंड ऑयल, क्योंकि क्या होता है ना, बटर बहुत जल्दी से जलने लगता है, कलर सा लेने लगता है, इसीलिए। और साथ में हम अनियन इसमें ऐड कर देंगे और अनियन को हम सौटे करेंगे, मीडियम फ्लेम पे ही करें। तो जब अनियन थोड़ी सी ब्राउन होने लगे, बस उस वक्त हम अपना जो चिकन मैरिनेट करके रखे थे वो हम ऐड कर देंगे। इसको हाफ एन आवर हो गए थे मैरिनेट होते हुए चिकन को, और इसमें हमने ऐड कर दिया है। और अब इसको हम मीडियम फ्लेम पे ही हम कुक करेंगे। और इसमें हम क्या है कि इसमें सारे मसाले तो पहले से ऐड हमने कर ही दिया, अदरक लहसुन का पेस्ट है, दही है, सॉल्ट है, सभी कुछ हमने इसमें ऐड कर दिया है। तो अब थोड़ा सा हमने क्या किया, कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए ऐड कर दिया है ताकि इसका कलर और अच्छा दिखे। अगर आप मिर्च कम खाते हैं तो इसको स्किप भी कर सकते हैं या कम डाल सकते हैं। और क्या है ना कि चिकन तो फटाफट से कुक हो जाता है, ज़्यादा वक्त लगता नहीं है, तो इसे कवर करके दो तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे। और देखिए कितना सारा इसने पानी रिलीज़ कर दिया है। और अब इसको हम थोड़ा सा सुखा लेंगे पानी को। चिकन भी करीब करीब देखिए कुक हो गया है, दिख ही रहा है वो। और थोड़ा सा ये पानी सुखाते तक और ज़्यादा ये थोड़ा और कुक हो जाएगा। इसे ओवर कुक वैसे भी नहीं करना है चिकन को, क्योंकि ओवर कुक करने से क्या होता है, ये हार्ड हो जाता है। तो देखिए पानी थोड़ा सूख चुका है, तो हम इसमें कॉर्न और शिमला मिर्च दोनों ही ऐड कर देंगे साथ में। ये दोनों ही चीज़ें बहुत जल्दी कुक हो जाती हैं, तो इसे भी हम एक दो मिनट इसी तरीके से कुक कर लेंगे चलाते हुए। और देखिए चिकन भी बहुत अच्छी तरीके से कुक हो चुका है।
देखिए तो यहाँ टू टीस्पून के करीब टमाटो सॉस ऐड कर रहे हैं। ये अच्छा टेंगी सा टेस्ट देगा हमारी फिलिंग को। और इसे क्या करेंगे, एक मिनट के लिए कवर करके हम छोड़ देंगे। तो हमने एक मिनट के लिए कवर कर दिया था और अब इसमें ऐड कर रहे हैं हम मेयोनीज़ टू टेबल स्पून के करीब। मेयोनीज़ का टेस्ट चिकन के साथ बहुत अच्छा जाता है और पैटीज़ के अंदर तो बहुत ही अच्छा लगेगा। सो ये आप ज़रूर से डालें, अगर नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन टेस्ट इससे बहुत गज़ब का आता है। कहना चिकन को मैरिनेट करने के टाइम में तो सॉल्ट हमने ऐड किया ही था, लेकिन वेजिटेबल डालने के बाद में हमने सॉल्ट इसमें ऐड नहीं किया है। तो मेयोनीज़ में भी सॉल्ट होता है, उस हिसाब से आ, कम ही सॉल्ट ऐड करें इसमें, थोड़ा इस चीज़ का ध्यान रखें। तो ये हमारी जो फिलिंग है रेडी हो गई है। जब ये फिलिंग रूम टेम्परेचर पे आ जाएगी, यानी कि अच्छी खासी ठंडी हो जाएगी, उसके बाद ही हम पैटीज़ में इसको यूज़ करेंगे। और ये हमारे पास पैटीज़ शीट है और इससे हम अपनी पैटीज़ तैयार करेंगे। ये किसी भी सुपरमार्केट में ये शीट आराम से मिल जाती है। और इसे हम थोड़ा सा रोल कर लेंगे और इसके फोर पीसेस कट कर लेंगे। तो ये थोड़ा पहले मैंने निकाल दी थी फ्रीज़र में से, तो ये थोड़ा सा स्टिक हो रही, तो मैंने क्या किया, मैदे मैदा डाल के और फिर इसको रोल कर ले रहे हैं और इसको फोर पीसेस में कट करके और इसकी हम पैटीज़ तैयार करेंगे। चाहे तो आप सिंगल एक पीस की भी बड़ी सी पैटीज़ बना सकते हैं जैसी मार्केट में मिलती है, लेकिन मैंने कहा कि चलो छोटे छोटे बाइट बना देते हैं क्योंकि रमज़ान में बहुत ज़्यादा खाया जाता नहीं है, तो बस छोटे छोटे से एक बाइट की तरह बनाएंगे ताकि एक एक भी उठा के खाया जा सकता है और एक इंसान एक को फिनिश भी कर सकता है। तो बस देखिए कितना अच्छा सा शेप हमने दे दिया है। तो ऐसे ही सारी पैटीज़ हम इसी तरीके से तैयार कर लेंगे, जिसमें एक चिकन का पीस और एक शिमला मिर्च और जो कॉर्न्स हैं, एक दो कॉर्न्स के पीसेस हो जाएँ बस। तो हमारी फीलिंग में टेस्ट बहुत अच्छा है। तो बस इसी तरीके से हम सारी ये इस तरीके से तैयार कर लेंगे पैटीज़ हम अपनी।
तो पैटीज़ हमारी रेडी हैं और अब हमें इसे बेक करना है। बेक करने के पहले हम इसे फ्रीज़ करना बताएं कि एक बॉक्स में आप इस तरीके से अलग-अलग एकदम ये अपनी पैटीज़ रख लें और उसे अच्छे टाइटली पैक करके फ्रीज़र में डाल दें। और जब आपको बनाना हो तो 10 मिनट पहले निकाल लें और इस तरीके से एग से ब्रश कर लें। एग का हमने सिर्फ येलो पार्ट पार्ट यूज़ किया है, इससे क्या है कलर बहुत ही अच्छा आता है। और अगर आप किसी वजह से एग नहीं खाते हैं, एलर्जी वगैरह है, तो आप सिर्फ मिल्क से ही ब्रश कर सकते हैं इसके ऊपर एग की जगह पर।
तो हमने क्या किया, प्री हीट कर लिया। हमने 180 डिग्री पे ही प्री हीट किया था ओटीजी को और 180 डिग्री पे ही हम इसे बेक कर रहे हैं। और 10 मिनट का हमने टाइमर लगाया है और 10 मिनट में ही हमारी ये जो पैटीज़ है ये बनकर रेडी हो गई हैं।
तो पैटीज़ हमारी रेडी हो गई है। देखिए, कभी भी अगर आप बच्चों की बर्थडे पार्टीज़ वगैरह प्लान कर रहे हैं तो इस तरीके के बाइट्स तैयार करें, क्योंकि बच्चों की भी डाइट बहुत कम होती है। अगर बड़े-बड़े अपन चीज़ें बना देते हैं तो वो खाते कम हैं और वेस्ट ज़्यादा जाता है। तो हमें अनाज का ख्याल रखना चाहिए, वेस्ट नहीं होना चाहिए। इसी तरीके से रमज़ान में भी ज़्यादा खाया नहीं जाता है, तो ऐसे छोटे-छोटे बाइट्स बनाने से फ़ायदा ये होता है कि वेस्ट नहीं जाता है। तो उम्मीद करती हूँ हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अब आप हमें अपनी दुआओं में याद रखिए और मेरी ये जो रेसिपी है उसे लाइक कीजिए और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिए और हमें दीजिए इजाज़त। मिलते हैं किसी बहुत अच्छी सी रेसिपी के साथ में। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।